हाय, मैं हूँ शिवांगी चौहान, आपकी बायोलॉजी मेंटोर। और प्यारे मेरे बच्चों, हम आ गए हैं अपने कौन से चैप्टर में, एक नए चैप्टर में। यानी आज हम बात करने वाले हैं अपने प्लांट्स के बारे में। हम जानने वाले हैं प्लांट्स को, यानी कि जब हम स्कूल जाते हैं, हम अपने घर के बगीचे को देखते हैं, हम कहीं भी जा रहे होते हैं, हमें क्या दिखता है? ढेर सारे ग्रीन ग्रीन से प्यारे प्यारे प्लांट्स। अब प्लांट्स तो हर जगह दिखते हैं, पर कभी हमने क्या सोचा है कि अगर ये प्लांट्स नहीं होते तो क्या होता? यानी कि हमें पता होना चाहिए कि जो प्लांट्स हैं उनकी कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं और वो हमारे लिए कितने ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। यानी हम बात करने वाले हैं आज प्लांट्स के बारे में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में, ठीक है। तो करना क्या है आप लोगों को, बस अच्छे से मैम की एक एक बात को सुनना है, समझना है और जहां लगे कि ये इंपॉर्टेंट लग रहा है उसको जल्दी जल्दी नोट डाउन कर लेना है। तो देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर विद वन वादा। कौन सा वादा? वादा ये कि आपको सब कुछ अपना पूरा फोकस यहीं पे रखना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो आज हम बात करने वाले हैं दो बहुत important parts of the plant के बारे में। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं रूट्स के बारे में और फिर हम बात करेंगे स्टेम के बारे में। यानी जैसे हमारी एक ह्यूमन बॉडी होती है ना, और हमारे ढेर सारे पार्ट्स होते हैं, यानी कि इसी तरह सेम इन इसी वे में हमारे जो प्लांट्स होते हैं उनके भी पार्ट्स होते हैं। हमारे हाथ हो गए, हमारे पैर हो गए, है ना, हमारी नोज, हमारी आईज, ये सब क्या है, parts of the human body. इसी तरह हमारा जो प्लांट होता है उसके भी ढेर सारे पार्ट्स होते हैं। तो हमें पता होना चाहिए ना कि हमारे कौन सा प्लांट का कौन सा पार्ट कौन सा रोल प्ले करता है। यानी कि आज हम जानने वाले हैं दो पार्ट्स के बारे में। हम बात करने वाले हैं रूट्स के बारे में और स्टेम के बारे में। इससे पहले थोड़ा प्लांट्स को जान लेते हैं, यानी कि इंट्रोडक्शन टू प्लांट्स। प्लांट्स के बारे में क्या जाने? जानना ये है बच्चों कि अगर हम चाहे कहीं भी जा रहे हो, यानी अगर आप जा रहे हैं अपने स्कूल, ठीक है, अगर आप अपने स्कूल जा रहे हैं तो स्कूल जाते आते ऐसा तो है नहीं कि आपको पूरे रास्ते में सिर्फ डॉग्स दिख रहे हैं, कैट्स दिख रही हैं, एनिमल्स दिख रहे हैं, बस बच्चे दिख रहे हैं, उसके अलावा कुछ और दिखता है क्या? यानी आपको दिखते हैं ग्रीन ग्रीन कलर के प्लांट्स। यानी प्लांट्स हमारे हर तरफ है लकीली, है ना। हम लोग बहुत खुश नसीब है बच्चों कि अभी हम अपने आसपास पेड़ पौधों को देख पा रहे हैं। ऑल्सो क्या आपको पता है कि प्लांट्स का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है? अब भैया इतनी जल्दी जल्दी पॉपुलेशन बढ़ रही है, नंबर ग्रो हो रहा है, यानी आप देख सकते हैं कितने सारे ह्यूमंस होते हैं, कितने सारे इंसान बढ़ रहे हैं, उनकी पॉपुलेशन बढ़ रही है।
यानी अगर पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उनको भूख लगती होगी, उनको खाना चाहिए। और खाना कहाँ से आता है हमारा? हमारे प्लांट एज अ सोर्स से। यानी हमें खाना या तो प्लांट से मिलता है या एनिमल से मिलता है। एनिमल से फॉर एग्जाम्पल दूध हो गया, है ना, दूध हो गया, और क्या मिलता है? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी सोचो क्या होता है। अरे जो लोग अंडे खाते हैं उनको अंडे मिलते हैं, राइट। एनिमल जो खाते हैं लाइक हमारा मीट हो गया, हमारा चिकन हो गया, ये सब क्या होता है? हमें एनिमल से मिलता है। इसी तरह बाकी जो मेजर डिमांड है वो हमारी प्लांट से पूरी होती है, लाइक फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गई, है ना, तो हमारी वो प्लांट से पूरी होती हैं। अब सपोज प्लांट्स ही नहीं होंगे तो दिक्कत आ जाएगी। यानी प्लांट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है हमको फूड सप्लाई करने में, हमको फूड देने में, ठीक है। और बच्चों अगर मैं बात करूं कि जो हम लोग ब्रीद इन करते हैं, हम लोग सांस लेते हैं, तो हम क्या करते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं, हमें ऑक्सीजन मिलता है प्लांट से। तो प्लांट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि हमें प्लांट से ऑक्सीजन मिलता है। साथ ही साथ जो हम कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज आउट करते हैं उसको प्लांट्स एलिमिनेट करते हैं। क्यों? क्योंकि वो खुद के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ले जाते हैं और हमें क्या देते हैं? ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है। ऑल्सो बच्चों हमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स प्लांट से मिलते हैं, यानी कि मेजर जो प्रोडक्ट्स होते हैं लाइक जब ठंडी हो रही है, ठंडी हो रही है, अब ठंडी में हम क्या करते हैं? आग तापते हैं। आग तापते वक्त जो लकड़ियाँ यूज होती हैं वो कहाँ से आ रही हैं? प्लांट से आ रही हैं, राइट। यानी कि अगर आप कुछ मेडिसिन लेते हैं, बीमार पड़ जाते हैं, मेडिसिन, तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट मेडिसिन भी हमें प्लांट से भी मिलती हैं। ऑल्सो बच्चों रबर, रबर जो होता है वो हमें प्लांट से मिलता है। तो आप देख सकते हैं कि प्लांट्स कितना इंपॉर्टेंट है। आपके घर में चेयर हो गई, टेबल हो गई, अलमीरा हो गई, ये सब किससे बनती है? वुड से बनती है, जो कि हमें मिलता है प्लांट से, ठीक है। तो प्लांट्स हमारी बेसिकली बहुत ही मेजर डिमांड्स को पूरा करता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इनमें से? इनमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका रोल क्या लगा प्लांट का? कौन सा लगा? ये वाला लगा। यानी कि प्लांट जो हमें ऑक्सीजन देता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट हमारा प्लांट का फंक्शन है, ठीक है। तो ये तो बात होगी हमारी प्लांट्स के बारे में। अगर मैं आपको प्लांट की पिक्चर दिखाऊं और इसमें आप देख सकते हैं डिफरेंट पार्ट्स, यानी से ह्यूमन बॉडी होती है, हमारे पास हाथ है, नोज है, आईज है, ईयर है, है ना, सब कुछ है। इसी तरह एक प्लांट के भी पार्ट्स होते हैं। You can see here root, stem, flower, fruit and leaf. ये क्या है? हमारे पार्ट ऑफ दी प्लांट है। इन्हीं को हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। यानी आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहले रूट्स के बारे में। किसके बारे में? रूट्स के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं भैया रूट्स का क्या फंडा है, क्या काम है। तो मैं आपको बता दूं बच्चों, जो रूट्स होती हैं ये वो पार्ट है प्लांट का जो मिट्टी के नीचे होता है, यानी अंडर दी सॉइल। तो जो पार्ट सॉइल के नीचे होता है उस पार्ट को बोलते हैं क्या? उसको बोलते हैं रूट्स। ऑल्सो बच्चों, ये जनरली किस रंग का होता है? थोड़ा सा ब्राउनिश येलोइश कलर का होता है, ठीक है। इसका कलर क्या होता है? ब्राउनिश। साथ ही साथ रूट्स में कुछ छोटे छोटे से बाल होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? रूट हेयर्स बोलते हैं। यानी यहाँ छोटे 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 से हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं और उनको हम क्या बोलते हैं? रूट हेयर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूट हेयर्स बोलते हैं। तो बेसिकली पूरा आपका किसका स्ट्रक्चर है? रूट्स का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो रूट तो हमने जान ली, साथ ही साथ अगर मैं बात करूं कि रूट का फंक्शन क्या होता है, किस काम आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए बच्चों कि जैसे हम पानी पीते हैं, हम कहाँ से पानी पीते हैं? अपने लिप्स से, अपने मुंह से पानी हमारे अंदर जाता है, राइट। इसी तरह प्लांट में जो पानी की रिक्वायरमेंट है, जो बाकी न्यूट्रिशन है, है ना, मिनरल्स है, वो कौन लेके जाता है प्लांट्स में, कैसे पहुंचता है? तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारी रूट्स होती हैं वो सॉइल में से वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करती हैं और प्लांट्स तक पहुंचाती हैं। यानी ये जो स्ट्रक्चर हमारे प्लांट का, ये हेल्प करता है मिट्टी में से पानी को एब्जॉर्ब करना और उसके बाद बाकी पार्ट्स ऑफ द प्लांट, बाकी जो प्लांट्स के हमारे डिफरेंट डिफरेंट हिस्से हैं वहां तक पानी को और मिनरल्स को पहुंचाना। तो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा रोल तो ये हो गया कि it absorbs water and minerals from the soil. Also बच्चों, एक और इंपॉर्टेंट रोल कि एक पौधे को, एक प्लांट को मिट्टी से जोड़े रखने का काम, मिट्टी से जोड़े रखने का काम भी कौन करता है? रूट्स करता है। यानी अगर मैं अपनी बात करूं, अपने ह्यूमंस की बात करूं, तो हम लोग जमीन पे खड़े हैं, क्यों? क्योंकि हमारे पास लेग्स हैं, लेग्स हैं हमारे पास, राइट। लेग्स के थ्रू खड़े हैं हम जमीन के ऊपर। इसी तरह एक जो प्लांट है वो मिट्टी से किस तरह जुड़ पाया है, मिट्टी से उसको क्या जोड़ के रख रहा है? रूट्स जोड़ के रख रही हैं। यानी रूट्स जो है वो प्लांट को एंकर करती है। What is anchor? जोड़ना। क्या? जोड़ना। तो मिट्टी से एक प्लांट को जोड़ने का काम करती है हमारी सॉइल। ऑल्सो बच्चों, अगर हमारी रूट्स नहीं होती तो प्लांट सीधा कैसे खड़ा रहता? यानी हमारी रूट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं एक प्लांट को होल्ड, एक उसको टाइट और स्ट्रेट रखने का, है ना, उसको सीधा रखने का काम भी कौन कर रहा है? रूट्स कर रहा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो हमारी रूट्स प्ले करती हैं, ठीक है।
ऑल्सो बच्चों, हमारे रूट्स के कुछ टाइप्स होते हैं। क्या होती हैं? कुछ टाइप्स होती हैं, यानी कि कुछ ऐसा नहीं कि रूट सिर्फ एक ही तरह का होता है हर एक प्लांट में, यानी अलग-अलग प्लांट में रूट्स अलग-अलग दिख सकती हैं। जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, आपको दो अलग-अलग तरह की रूट्स दिख रही हैं। इसमें जो रूट है वो बिल्कुल स्ट्रेट है और सिंपल सी एक ही दिख रही है, लेकिन as compare to this picture आप देख सकते हैं रूट्स देखो किस तरह कितनी प्रोमिनेंटली हैं, ऐसे ऐसी हैं, फैली फैली सी हैं, रफ रफ सी। जैसे किसी के बाल संडे को धो लो ना, लड़के जब बाल धोती हैं अपने और संडे को बाहर निकलती हैं तो उनके बाल कैसे होते हैं, कुछ ऐसे खड़े खड़े पूरे हो जाते हैं बाल उनके, है ना। तो ये कुछ वैसा हाल है। और ये कैसा है, हमारी स्ट्रेटनिंग के बाद जो बाल बिल्कुल एक लाइन में स्ट्रेट एक ही उसमें होते हैं, फैले नहीं होते, तो ये कुछ वैसा हाल है। तो रूट्स जो बिल्कुल एक प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है, यानी कि अगर मैं बात करूं अपने टाइप्स ऑफ रूट्स के बारे में, तो दो तरह की टाइप्स होती हैं, टैप रूट और फाइब्रस रूट। टैप रूट वो रूट होती है जिसमें एक सिंगल मेन रूट होती है, यानी ये देखो सिर्फ एक सिंगल मेन रूट है, सिंगल सिंगल मेन रूट। तो यहाँ पे एक ही प्रोमिनेंट रूट होती है जो आपको अच्छे से दिख रही है। देखो एक ही प्रोमिनेंट रूट है, एक ही स्ट्रक्चर दिख रहा है, एक ही बाहर आया है, बाकी जो उसको दिख रही छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स ये थोड़े थोड़े से बाहर बाल निकल रहे हैं, उसके रूट हेयर्स हैं, मेन रूट नहीं है। मेन रूट सिर्फ ये मेन मेन जो आपको प्रोमिनेंटली दिख रही है। तो इजीली आप अगर किसी प्लांट के रूट्स को देखते हैं तो आप इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि ये टैप रूट है कि फाइब्रस रूट है, क्योंकि अगर प्लांट की सिर्फ एक ही मेन रूट आपको दिख रही है प्रोमिनेंटली तो वो कौन सा है, टैप रूट है। लेकिन अगर आपकी प्लांट की रूट कुछ ऐसी दिख रही है, देखो कितनी ज्यादा रफ है, कितनी फैली हुई है, चुड़ैल की तरह बाल लग रहे हैं इसके तो, है ना। तो ऐसे कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है तो इसको बोलते हैं फाइबरस, फाइब्रस रूट। फाइब्रस मतलब बहुत सारी फाइबर वाली, कैसा, बहुत सारी फाइबर वाली। तो फाइब्रस रूट्स मतलब जो बहुत बिखरी बिखरी सी है, कोई एक मेन रूट नहीं है, सारी ही रूट्स एक पॉइंट से अटैच होके फैल गई हैं जमीन में। तो ऐसी इस तरह के रूट्स को बोलते हैं फाइब्रस। क्या, फाइब्रस, ठीक है। तो दो तरह की मेन रूट होती है हमारी, टैप रूट और हमारी फाइब्रस रूट। अगर मैं टैप रूट के बारे में डिटेल में आपको बताऊं तो tap root is a that root जिसमें एक सिंगल मेन रूट होती है, जो कि मैंने आपको बताया सिंगल मेन रूट। उसके बाद बच्चों इसमें कुछ छोटी छोटी सी फाइन रूट्स होती हैं जिसको बोलते हैं लेटरल रूट्स। यानी जो ये आपको दिख रही हैं ये क्या है, लेटरल रूट्स हैं। Lateral roots, lateral roots, lateral मतलब छोटे छोटे से रूट्स लाइक स्ट्रक्चर जो मेन रूट से बाहर निकल रहे हैं। तो ये हमारी मेन रूट हो गई और इससे निकलने वाले जो हमारे हेयर लाइक कुछ हल्की हल्की फाइन रूट्स दिख रही हैं, पतली पतली सी रूट्स, इनको बोलते हैं लेटरल रूट्स। तो टैप रूट में एक प्रोमिनेंट दिखती है, एक मेन रूट दिखती है ऐसे, और उसके बाद उसमें से निकल रहे होते हैं कुछ छोटे छोटे से स्ट्रक्चर्स, उनको बोलते हैं क्या, लेटरल रूट्स बोलते हैं। तो this is main root, This is main root और this one is lateral root, ठीक है, लेटरल रूट। तो ये होता है हमारा टैप रूट के केस में। ऑल्सो ये किस कहाँ दिखती है ज्यादा? फ्लावरिंग प्लांट्स में दिखती है, यानी ऐसे प्लांट्स में फ्लावर्स आते हैं वैसे प्लांट में टैप रूट होने के ज्यादा चांसेस होते हैं। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो जैसे हमारा टमाटो का प्लांट, टमाटो प्लांट हो गया, कैरेट, ये जो हमारी आपको कैरेट दिख रही है ये भी क्या है, टैप रूट। और हमारा जो शलगम है ये क्या है, टैप रूट। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है हमारे टैप रूट के। अब बात करूं अगर फाइब्रस रूट के बारे में, तो फाइब्रस रूट में ऐसा क्या होता है कि प्लांट, जो प्लांट है, सपोज ये मेरा प्लांट है, प्लांट के बेस से जहां प्लांट खत्म हो रहा है वहां से बहुत सारी रूट्स निकल के आ रही हैं, ऐसे एक ही पॉइंट से बहुत सारी रूट्स निकल रही हैं। और अगर ऐसा होता है तो उसको बोलते हैं फाइब्रस रूट। बहुत सारी फाइबर्स की तरह रूट्स आ रही हैं और सारी रूट्स बिल्कुल एक जैसी होती हैं, कोई भी मेन नहीं होती या कोई भी लेटरल नहीं होती, सब बिल्कुल बराबर एक साथ ही बाहर निकल के आ रही होती हैं। तो इसको हम बोलते हैं फाइब्रस रूट। फॉर एग्जाम्पल हमारा ग्रास और पैडी है ना, हमारी जो ग्रास होती है, जो हमारी घास होती है, जो हमारे चावल होते हैं, जो हमारे पैडी होता है, उनकी जो रूट्स होती हैं वो कैसी होती हैं, फाइब्रस रूट की तरह होती हैं, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं मॉडिफिकेशन ऑफ रूट्स के बारे में, यानी बच्चों जो आप कैरेट खाते हैं या जो हमारा रैबिट होता है वो जो कैरेट खाता है, उस कैरेट में आप देखते होंगे कि वो कैरेट मिट्टी के अंदर से निकलती है। कभी देखा है आपने कैरेट का प्लांट जो होता है, जो आप कैरेट, हमारा कैरेट को क्या बोलते हैं, जो हमारी गाजर होती है वो मिट्टी के अंदर से निकलती है। और हमने तो अभी जस्ट पढ़ा कि मिट्टी के अंदर तो क्या होती है, रूट्स होती हैं, तो उसके अंदर से फ्रूट मतलब एक काइंड ऑफ कुछ खाने का सामान कैसे निकल रहा है? हम तो रूट पढ़ रहे थे मिट्टी के अंदर, कैरेट कैसे निकल गई मिट्टी के अंदर से? यानी बच्चों जो हमारी ये कैरेट है वो क्या है, एक्चुअली रूट ही है, रूट ही है जिसने अपना फंक्शन को मॉडिफाई कर लिया है, यानी कि इसने स्टोर कर लिया है ढेर सारा खाना और मोटा हो गया है। मोटा होने के बाद इसके अंदर बहुत सारा रिजर्व मटेरियल आ गया है, वो टेस्टी भी होता है, तो हम कैरेट को खाते हैं। लेकिन बेसिकली कैरेट क्या है, एक रूट है, एक रूट ही है जो इतनी फूल इसलिए गई है क्योंकि इसके अंदर ढेर सारा क्या भरा हुआ है, रिजर्व मटेरियल, खाना भरा हुआ है, जो कि टेस्टी होता है और हम खा सकते हैं। मैंने ऐसा क्यों बोला कि टेस्टी होता है और हेल्दी होता है? क्योंकि बच्चों इस तरह तो बहुत सारी टैप रूट्स होंगी जो फूली हुई होंगी, सबको थोड़ी खा सकते हैं, कुछ तो नुकसान भी कर सकता है, तो हम हर, हर रूट को नहीं खा सकते हैं, हम कैरेट को खा सकते हैं। ये हमारे लिए सेफ भी है, हेल्दी भी है, विटामिन्स भी है और ये प्रूवन है कि इसको हम कंज्यूम कर सकते हैं, खा सकते हैं। लेकिन बेसिकली ये है क्या, एक रूट है। क्या है, एक रूट है।
मॉडिफाइड रूट है। यानी हमने भी क्या पढ़ा, अभी हमने रैट कहाँ देख के, सॉरी कैरेट अभी हम कहाँ देख कर आए, टैप रूट में देख के आए, यानी कि हमारी जो कैरेट है वो एक टैप रूट है, ठीक है, और फूली हुई है, हम इसे खाते भी हैं, तो हमने इसको रख दिया है मॉडिफिकेशन ऑफ रूट के कैटेगरी में। यानी कि बच्चों हमें इतना तो पता है कि हमारे प्लांट का जो खाना है वो लीव्स में बनता है थ्रू प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, यानी फोटोसिंथेसिस होता है और उस प्रोसेस में हमारा जो प्लांट है वो खाना बनाता है, और वो कहाँ बनता है, लीफ पे बनता है। अब लीफ जो है वो किचन ऑफ द प्लांट होती है, खाना वहां बन रहा है और वो खाना धीरे-धीरे हमारे प्लांट के हर हिस्से में पहुंचता है, ठीक है, ये पता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अगर खाना एक जगह बन रहा है तो सारा खाना लीफ खा लेंगी, सारे पार्ट्स के पास खाना पहुंचेगा, है ना। अब सारे पार्ट्स अपना खाना खा लेते हैं, लेकिन कुछ प्लांट्स में, कुछ प्लांट्स में जो उनकी रूट्स होती हैं वो लालची होती हैं, वो क्या करती हैं, खाने को स्टोर कर लेती हैं कि अगर बाद में नहीं मिला तो क्या होगा, और इस लालच के चक्कर में वो खाने को स्टोर करती जाती हैं, करती जाती हैं, करती जाती हैं और गोलगप्पा बन जाती हैं, यानी फूल जाती हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि roots of some plants become swollen, swollen का मतलब फूल जाना, एंड स्टोर्स फूड, और ऐसी रूट्स को बोलते हैं स्टोरेज रूट्स, जैसे कि हमारी कैरेट और शलगम। तो ये इतनी मोटी कैसे हो गई, क्योंकि इन्होंने ढेर सारा खाना स्टोर कर लिया और इसीलिए फूल गई, और इनको बोलते हैं स्टोरेज रूट्स, यानी जिन्होंने खाना स्टोर किया हुआ है। और हम इनको खाते भी हैं क्योंकि इनके अंदर बहुत सारा विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, टेस्टी है और हेल्दी है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ रूट्स, यानी कुछ ऐसे प्लांट्स जिनकी रूट्स क्या कर रही हैं, जिनकी रूट्स को हम खा भी सकते हैं, कुछ अलग फंक्शन प्रोवाइड कर रही हैं। क्योंकि अभी तक तो हम ये पढ़ के आए कि रूट्स क्या फंक्शन करती हैं, पानी एब्जॉर्ब करना, प्लांट को जोड़ के रखना मिट्टी से। लेकिन कुछ प्लांट्स में ये वाला फंक्शन भी करती हैं, फूड स्टोर करने का। कौन सा फंक्शन? फूड को स्टोर करने का। दैट्स वाई इसकी हेडिंग क्या है, मॉडिफिकेशन ऑफ द रूट्स, यानी रूट्स ने एक नया काम किया है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं दूसरे पार्ट के बारे में, यानी अब हम बात करने वाले हैं स्टेम के बारे में कि जो एक प्लांट होता है उसकी स्टेम का क्या रोल होता है। तो सबसे पहली बात, स्टेम क्या होती है। अभी तक हम बात करते आए हैं कि रूट के अंदर जो नीचे पार्ट होता है, रूट के नीचे वाला, उसको बोलते हैं, सॉरी सॉइल के नीचे वाला जो पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, रूट्स। इसी तरह सॉइल के ऊपर वाले पार्ट में अब हम आना स्टार्ट कर चुके हैं, यानी अभी तक तो हमने बात करी थी अपने रूट्स के बारे में, अब हम मिट्टी के थोड़ा ऊपर आ गए हैं। हम अब बात करने वाले हैं स्टेम के बारे में। किसके बारे में? स्टेम के बारे में अब हम बात करने वाले हैं। तो अब हम जान लेते हैं सबसे पहले कि स्टेम कहाँ होता है, क्या होता है। तो जो हमारा स्टेम है, it is a part of shoot system. What is shoot system?
शूट सिस्टम क्या होता है? तो देखिए ध्यान से, सपोज ये एक प्लांट है, ये क्या है? एक प्लांट है, ठीक है, ये एक प्लांट हो गया। Now we know कि प्लांट की जो रूट्स होती हैं वो मिट्टी के अंदर होती हैं। तो बच्चों जो पार्ट मिट्टी के ऊपर होता है, जो पार्ट मिट्टी के ऊपर होता है उसको बोलते हैं शूट सिस्टम, शूट सिस्टम। और जो पार्ट मिट्टी के नीचे होता है उसको बोलते हैं रूट सिस्टम, क्योंकि मिट्टी के नीचे सिर्फ एक ही पार्ट है, that is हमारा रूट, है ना। मिट्टी के नीचे सिर्फ प्लांट का एक ही पार्ट, एक ही हिस्सा प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं हम रूट। दैट्स वाई मिट्टी के नीचे वाले को क्या बोलते हैं? रूट सिस्टम, और मिट्टी के ऊपर वाले पार्ट्स को बोलते हैं शूट सिस्टम, जिसमें हमारी लीफ भी आ रही है, स्टेम भी आ रहा है, फ्लावर भी आ रहा है। तो जो भी पार्ट मिट्टी के ऊपर होता है उस पार्ट को बोलते हैं शूट सिस्टम। तो ये लाइन यही कह रही है कि जो हमारा स्टेम होता है it is a part of shoot system, shoot system का पार्ट है। क्या है? शूट सिस्टम का पार्ट है। फिर it is found above the ground, simple सी बात है, अगर शूट सिस्टम का पार्ट है तो ग्राउंड के ऊपर पाया जाएगा, अबव द ग्राउंड। कहाँ? अबव द ग्राउंड, ठीक है। देन बच्चों ये हमारी जो ट्रीज होती हैं, यानी आपने देखा होगा जो कोई बड़े-बड़े जो हमारे पेड़ होते हैं उनका जो तना होता है, जो उनका स्टेम होता है वो ब्राउन कलर का होता है। वो भी तो स्टेम होता है, लेकिन पेड़ की केस में वो ब्राउन कलर का होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं छोटे-छोटे प्लांट्स की, उनकी जो स्टेम होती है वो तो ब्राउन नहीं होती है, यानी वो होती है हल्की हल्की ग्रीन कलर की, ग्रीन कलर की होती है स्टेम। यानी आप कोई छोटा प्लांट देखेंगे तो उसकी स्टेम ग्रीन दिखेगी, लेकिन अगर वही प्लांट बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा और पेड़ बन जाएगा, तो पेड़ बनने के बाद उसकी स्टेम का कलर क्या हो जाता है? ब्राउन हो जाता है। तो the bark of the trees are brown in colour and younger stems, यानी छोटे जो पौधे होते हैं उनकी स्टेम्स होती हैं ग्रीन कलर की। किस कलर की? ग्रीन कलर की, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं फंक्शंस ऑफ स्टेम के बारे में, यानी स्टेम के फंक्शन क्या होते हैं, उनके रोल्स क्या होते हैं। तो बच्चों सबसे पहली बात कि हमें पता है, हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि हमारे पास तो पैर होते हैं, बारिश होगी, तूफान होगी, पीछे जानवर पड़ जाएगा, कुत्ता पड़ जाएगा, तो हम क्या करते हैं, भाग जाते हैं। लेकिन बच्चों हमारे प्लांट के पास तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जिससे वो चल के भाग सके। यानी चाहे आंधी आए, चाहे तूफान आए, कुछ भी आ जाए, प्लांट को वहीं खड़े रहना पड़ता है, प्लांट भाग नहीं सकता है, है ना। आंधी आती तो झुक जाता है, आंधी आती फिर खड़ा हो जाता है, है ना। यानी कि प्लांट हमारा फ्लेक्सिबल है, भाग नहीं सकता, लेकिन चाहे जितना खराब मौसम, मौसम हो, चाहे जितनी बुरी कंडीशंस आ रही हो, वो खड़ा रहता है, झुक जाएगा फिर खड़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको सपोर्ट मिल रहा है हमारे स्टेम से। तो स्टेम क्या कर रहा है, हमारे प्लांट को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है।
ऑल्सो जो फ्रूट्स होते हैं, जो फ्लावर्स होते हैं, जो लीव्स होती हैं, वो कहाँ से निकलती हैं? पता है प्लांट्स में होती हैं, लेकिन प्लांट से कौन से पार्ट से बाहर निकलती हैं? स्टेम, यानी स्टेम से निकलती हैं ब्रांचेस, और ब्रांचेस होती हैं लीव्स, फ्लावर्स, फ्रूट, सब कुछ। यानी बेसिकली हमारा स्टेम, हमारा जो स्टेम है यही बियर करता है लीव्स को, फ्लावर्स को और फ्रूट्स को, ठीक है। दूसरा, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, यानी कि अभी मैंने आपको बताया कि अगर एक प्लांट है, अगर एक प्लांट है हमारे पास बच्चों, ये रहा हमारा प्लांट, ठीक है, इसमें लगी है लीव्स, प्यारी प्यारी लीव्स, ठीक है, और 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 ये रहा इसका रूट, ये क्या है इसका रूट रहा, ये रूट हो गया, ये प्लांट हो गया। और अभी जस्ट मैंने आपको बताया, क्या बताया मैंने आपको कि हमारे मिट्टी के अंदर होते हैं बहुत सारे मिनरल्स और वाटर, तो मतलब मिट्टी के अंदर बहुत सारे मिनरल्स भी हैं और क्या है बच्चों, वाटर भी है। तो ये हमारे मिनरल्स हो गए और ब्लू कलर का हमारा वाटर हो गया। तो हमारी सॉइल क्या करेगी, हमारी सॉइल क्या करेगी, वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब कर लेगी। रूट, सॉरी रूट्स हमारी क्या करेंगी, मिट्टी में से पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करेंगी, सोख लेंगी। क्या करेंगी, सोख लेंगी और उसको ऊपर की तरफ ट्रांसपोर्ट करवाएंगी। तो क्या कर रही है, बाकी parts of the plant, plant के जो बाकी हिस्से हैं, पार्ट्स हैं, वहां तक पानी को पहुंचाने का काम करेगी। कौन, स्टेम। यानी रूट्स ने सिर्फ पानी को एब्जॉर्ब किया था, एब्जॉर्ब करने के बाद स्टेम को दिया और उस स्टेम ने, ये जो स्टेम है, स्टेम ने क्या किया, प्लांट्स के बाकी पार्ट्स में पानी और मिनरल्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, पहुंचा दिया। यानी बेसिकली हमारा स्टेम क्या कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर रहा है। यानी जब आपको स्कूल जाना होता है, आप बस पकड़ते हैं, बस में बैठते हैं और आपको बस पहुंचा देती है कहाँ पे, स्कूल में, है ना, स्कूल से घर ले आती है। यानी बस हेल्प कर रहा है आपको घर से स्कूल छोड़ने में, स्कूल से घर लाने में कर रहा है ना। इसी तरह स्टेम भी है, वो ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर रही है किसकी, पानी और मिनरल्स की। तो जो रूट्स ने पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब किया है उसको बाकी पार्ट्स तक पहुंचाने का काम हमारा स्टेम कर रहा है। क्लियर है? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि हमारे स्टेम्स की भी कुछ टाइप्स होती हैं, डिफरेंट तरह की स्टेम्स होती हैं। जैसे रूट्स का पढ़ा था ना, टैप रूट और फाइब्रस रूट, इसी तरह हमारे स्टेम्स की भी कुछ टाइप्स होती हैं। सबसे पहली टाइप हर्ब्स। क्या? हर्ब्स। यानी बच्चों जब आप बाहर जाते होंगे गार्डन में खेलते होंगे तो आप देखते होंगे कि प्लांट्स के ना बहुत डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं, टाइप्स होते हैं। क्या होते हैं, टाइप्स होते हैं, राइट। अब जब हमारे स्टेम प्लांट्स के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं तो आप देखते होंगे कुछ प्लांट इतने इतने से होते हैं, कुछ थोड़े बड़े होते हैं और कुछ ट्रीज होते हैं। यानी जो सबसे छोटे बहुत छोटे प्लांट्स होते हैं ना, जैसे धनिया का प्लांट हो गया है ना, धनिया देखिए कभी गार्डन में अपने मम्मा लगाती होंगी, तो जो धनिया का प्लांट होता है या हमारा जो मिंट होता है, मिंट, मिंट का जो प्लांट होता है, धनिया का जो प्लांट होता है, है ना, ये बहुत छोटे छोटे से होते हैं और ऐसे छोटे नाजुक स्टेम वाले प्लांट्स को बोलते हैं हर्ब्स। यानी बहुत ग्रीन, सॉफ्ट, टेंडर, टेंडर मतलब ना, नाजुक, नाजुक, तो नाजुक से प्लांट स्टेम बहुत छोट, देखा है ना धनिया का प्लांट इतना सा होता है, क्यूट सा होता है, सॉफ्ट सा होता है, नाजुक सी स्टेम होती है, टूट जाती है आराम से, है ना धनिया। तो ऐसे प्लांट्स को बोलते हैं, ऐसे प्लांट्स की जिनकी स्टेम, जिनकी स्टेम बहुत सॉफ्ट हो, ग्रीन हो, फ्लेक्सिबल हो, ऐसे प्लांट्स को बोलते हैं हर्ब्स। फॉर एग्जाम्पल मिंट हो गया, धनिया हो गई, ये प्लांट्स बहुत छोटे होते हैं। कैसे होते हैं? छोटे छोटे से होते हैं, ठीक है, और इन्हीं को हम हर्ब्स कहते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी पहली प्लांट टाइप। क्या है? पहली plant type on the basis of stem. Stem के बेसिस पे, स्टेम कैसी है इसकी? छोटी है, ग्रीन है, सॉफ्ट है, ठीक है। तो ये था हमारा हर्ब्स के बारे में। दूसरी टाइप की बात करूं तो उसको बोलते हैं श्रब्स। तो ऐसे प्लांट्स जो हर्ब से थोड़े बड़े होते हैं, हर्ब्स तो इतने इतने हो गए, अब अगर हर्ब से कोई प्लांट थोड़ा बड़ा है, ऐसे प्लांट्स को बोलते हैं श्रब्स। और जो इनकी स्टेम होती है ना, ये थोड़ी वुडी होती है, वुड लाइक, थोड़ी वुडी होती है। हर्ब्स की कैसी थी? सॉफ्ट थी, ग्रीन थी, टेंडर थी। लेकिन श्रब्स के केस में जो स्टेम है वो वुडी है, वुड लाइक है, हार्ड है, थोड़ी मजबूत है और ज्यादा मोटी नहीं होती। यानी हर्ब से थोड़ा सा ही फर्क पड़ रहा है। हर्ब्स के केस में क्या थी? छोटी, सॉफ्ट और टेंडर। श्रब्स, श्रब्स के केस में थोड़ी वुडी है, थोड़ी हार्ड है, लेकिन इतनी ज्यादा मोटी नहीं है, ठीक है। दूसरा, ऐसे प्लांट्स में क्या होता है कि ऐसे प्लांट्स जो होते हैं, जो श्रब्स होते हैं, उनकी केस में जो स्टेम होती है, जो स्टेम होती है उनकी ब्रांचेस जमीन के पास से ही निकल रही होती हैं। यानी कि कभी आपने रोज का प्लांट देखा हो, कभी आपने रोज का प्लांट देखा हो तो आप देखते होंगे कि अगर मिट्टी यहाँ से स्टार्ट हो रही है तो मिट्टी के थोड़े ऊपर से ही क्या ब्रांचेस दिखने लग जाती हैं। यानी सपोज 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 सपोज, चलो बनाते हैं फिर से हमारा प्लांट। आज कितने सारे प्लांट्स बना दिए हमने, है ना। सपोज ये मिट्टी है, मिट्टी के अंदर रूट्स लगी हैं, ठीक है। अब बनाते हैं हमारा श्रब। तो श्रब का ब्राउन कलर तो मुझे दिख नहीं रहा, तो ये सोचो ब्राउन कलर है, ठीक है, ये ब्राउन कलर है। और श्रब्स के केस में क्या होता है कि जो ब्रांचिंग्स हैं वो जमीन के आसपास से ही स्टार्ट हो जाती हैं, ऐसे। फिर यहाँ पे लीव्स लगी हुई हैं, ठीक है, यहाँ पे लीव्स लगी हुई हैं, लीव्स लगी हुई हैं। यानी श्रब्स के केस में जो ब्रांचिंग है वो थोड़ा जमीन के पास से ही स्टार्ट हो जाती हैं, ऊपर से स्टार्ट नहीं होती ब्रांचिंग। जैसे बुशी स्ट्रक्चर, बुश, बुश क्या होता है, झाड़ियाँ, झाड़ियों में क्या होता है, बहुत सारी ब्रांचेस एक साथ ही ऊपर आ रही होती तो दिखता नहीं है कि पेड़ का साइज कितना बड़ा है। यानी हमारे रोज के केस में देखो कितना बुश लाइक है ना, कितने सारी ब्रांचेस साथ में निकल रही हैं क्योंकि जमीन के पास से ही निकल रही हैं। ऐसे तरह के प्लांट्स को जो थोड़ी बुशी होते हैं, बुश लाइक, झाड़ियों की तरह, उनको बोलते हैं श्रब्स। और जो इनकी वुड होती है, कभी आपने रोज के प्लांट की देखी है, रोज जो होता है, फूल होता है गुलाब का, उसकी स्टेम देखी कैसी होती है, वुडी होती है, उसमें कांटे होते हैं। मतलब रोज के केस में कांटे होते हैं, सारे श्रब्स में कांटे नहीं होते हैं। तो आपने उसकी स्टेम देखी है, हार्ड होती है, वुडी होती है, वुड है ना, थोड़ी मजबूत होती है। तो ऐसे ही प्लांट्स को, ऐसे ही प्लांट टाइप्स को बोलते हैं श्रब्स। एग्जाम्पल रोजेज, तुलसी का प्लांट, जो तुलसी होती है उसकी भी यही सेम कंडीशंस होती हैं। तो ऐसे प्लांट्स को बोलते हैं श्रब्स। यानी हर्ब्स होते हैं इतने बड़े, श्रब्स होते हैं इतने बड़े। अब पढ़ते हैं नेक्स्ट कैटेगरी, यानी हर्ब्स से थोड़े बड़े वाले प्लांट्स को बोलते हैं श्रब्स। नाउ टॉकिंग अबाउट सबसे बड़े पेड़, यानी फाइनली क्या आ गया, ट्री। ट्री को तो हम सभी जानते हैं, मैंगो ट्री, नीम ट्री, बरगद ट्री, जितने भी पेड़ आपको दिखते हैं वो सारे पेड़ क्या होते हैं, उनको ट्री बोलते हैं। यानी इनकी जो स्टेम होती है वो बहुत थिक होती है, वो मोटी सी होती है, बहुत मजबूत होती है, बहुत मजबूत होती है, यानी श्रब से एक लेवल अप। तो सबसे पहले हमने बात करी कुछ नाजुक नाजुक प्लांट्स के बारे में जिनको बोलते हैं हर्ब्स। फिर आए थोड़े इनसे बड़े प्लांट में जो बहुत नाजुक नहीं है, थोड़े मजबूत हैं और उनकी जो बुशेस लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, उनकी जो ब्रांचेस हैं वो जमीन के पास से निकलती हैं। फिर हमने बात करी श्रब से भी बड़े कैटेगरी की, यानी हमने बात करी ट्रीज के बारे में। तो ट्रीज बहुत बड़े होते हैं, इनकी स्टेम कैसी होती है, मोटी मजबूत होती है, वुडन होती है, और उसको क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं। तो इसको याद रखना कि ट्रीज के केस में, पेड़, पेड़, ट्रीज के केस में, ट्रीज के केस में क्या होता है, ट्रीज के केस में क्या होता है कि जो स्टेम होती है, जो एक हमारी ट्री की स्टेम होती है, उसको क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं, राइट। सो अगर मैं बात करूं अपने पेड़, अपने ट्री के बारे में, तो ट्रीज के केस में जो स्टेम होती है उसको तना बोलते हैं। तना मतलब ट्रंक। तो पूछ सकते हैं व्हाट इज ट्रंक, तो ट्रंक का मतलब होता है the single thick wooden stem, wooden stem in case of tree. Tree के केस में उसको क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं, तना, मोटा तना, ठीक है। नाउ ये बहुत बड़े होते हैं, ऑफ कोर्स पेड़ तो कितने बड़े बड़े होते हैं, हम उनके सामने बच्चे से दिखते हैं, उछल उछल के हमें तोड़ने पड़ते हैं फ्रूट्स, राइट। तो हमारे पेड़ बहुत बड़े बड़े होते हैं। ऑल्सो, ऑल्सो, ऑल्सो उनकी जो ब्रांचिंग होती है वो भी बहुत ऊपर से लगी होती है, ब्रांचिंग बहुत ऊपर से होती है। श्रब्स के केस में क्या हो रहा था, ब्रांचिंग नीचे से स्टार्ट हो रही थी, लेकिन ट्रीज के केस में जो ब्रांचिंग है वो बहुत ऊपर से स्टार्ट होती है, ऊपर होती है बहुत, ठीक है। तो ये था हमारे ट्रीज के बारे में। नेक्स्ट कैटेगरी है हमारी क्रीपर्स। What are creepers? जो क्रीप करते हैं, यानी जो ग्राउंड में ही फैले रहते हैं, जैसे कि हमारा पंपकिन। तो आपने कुछ ऐसे प्लांट्स देखे होंगे जो जमीन में ही फैले होते हैं, वो खड़े नहीं हो पाते हैं। देखा होगा जैसे कि आपने पंपकिन हो गया, वाटरमेलन हो गया, तो कुछ ऐसे प्लांट्स जो जमीन में ही स्प्रेड करते हैं, उनकी स्टेम्स जो होती हैं वो इतनी कमज़ोर होती हैं, इतनी नाजुक होती हैं कि वो बिना किसी सपोर्ट के सीधे खड़ी नहीं हो सकती। दैट्स वाई वो जमीन में ही पड़ी रहती हैं और वहीं ग्रो करती रहती हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। तो क्रीपर्स आर ऐसे प्लांट जिनकी स्टेम बहुत कमज़ोर, पतली होती है, इतनी कमज़ोर, इतनी पतली कि वो सीधा नहीं खड़े हो सकते। ऐसे प्लांट्स को बोलते हैं क्या? क्रीपर्स। क्या बोलते हैं? क्रीपर्स बोलते हैं। और बच्चों ये जमीन में ही ग्रो करता है, अलोंग द ग्राउंड, ग्राउंड में ही फैला रहता है। और एग्जाम्पल्स हो गए हमारे वाटरमेलन और पंपकिन। तो क्रीपर्स क्या होते हैं? जो जमीन में फैले रहते हैं, खड़े नहीं हो पाते हैं, ठीक है। इसी तरह एक और प्लांट होता है, एक और प्लांट होता है जिनकी जो स्टेम्स होती हैं वो भी बहुत कमजोर हैं, वो भी बहुत पतली हैं, लेकिन अगर उनको सपोर्ट दिया जाए, एक डंडा प्रोवाइड कर दिया जाए, तो वो क्लाइंब कर जाते हैं उनको पकड़ पकड़ के। जैसे कि आपने कभी अपने घर में मनी प्लांट देखा हो, हम लोगों को लगता है ना कि जो मनी प्लांट होता है उससे बहुत सारा मनी मिलता होगा, ऐसा नहीं होता है। मनी प्लांट को आपने देखा हो तो मम्मा क्या करती है, मनी प्लांट के अलोंग साइड में एक स्टिक खड़ा कर देती है। सपोज ये हमारा गमला है, ठीक है, इसमें लगा है मनी प्लांट, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक स्टिक दे देते हैं तो मनी प्लांट उसको पकड़ता है और ऐसे चढ़ता जाता है। तो ऐसे पेड़ को जो चढ़ जाए किसी का सपोर्ट लेके, जो क्लाइंब कर जाए, क्लाइंबर्स बोलते हैं उनको। क्या बोलते हैं? क्लाइंबर्स। तो व्हाट आर क्लाइंबर्स? जो किसी सपोर्ट का, चाहे दीवार हो चाहे कोई स्टिक हो, किसी भी चीज को सपोर्ट लेकर ऊपर चढ़ जाए, ऊपर चढ़ जाए, उनको बोलते हैं क्लाइंबर्स। और उनको सपोर्ट की जरूरत क्यों पड़ रही है? क्यों पड़ रही है? क्योंकि उनकी स्टेम बहुत कमजोर है, बहुत पतली है, इसी वजह से बहुत नाजुक होने के चक्कर में वो खुद से सीधा खड़ा नहीं हो सकता, सीधा खड़ा नहीं हो सकता, इसीलिए उसको चाहिए एक support. And that's why such plants are known as climbers. क्या? क्लाइंबर्स, ठीक है। एग्जाम्पल हमारा पी प्लांट हो गया, जब मटर का, हमारा जो मटर का पौधा होता है उसको भी सपोर्ट चाहिए होता है। हमारा मनी प्लांट, हमारा ग्रेप वाइन, जो हमारा ग्रेप वाइन, जो हमारे ग्रेप्स होते हैं वो भी सपोर्ट की वजह से ही क्लाइंब करके हैंग होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सारे किसके एग्जाम्पल्स हैं? क्लाइंबर्स के एग्जाम्पल है, ठीक है। और इसी के साथ हमारा ये लेक्चर, पहला lecture of this chapter getting to know plants over होता है।
मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए क्या करना है, खेलना है, कूदना है, खुश रहना है और रिवीजन करनी है, ठीक है। चलो बाय बाय।